बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम my YouTube families, my YouTube viewers. उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। सर्दी बहुत ज़्यादा थी जिसकी वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाया, तो सोचा क्यों ना आज आपके सामने दोबारा वीडियो बनाने के लिए आऊँ। अच्छा, अभी जो टॉपिक चल रहा था मेरा वो तो स्मार्ट ट्रिक्स के हवाले से, तो स्मार्ट टिप्स थी सिस्टम के अंदर जो मौजूद बेसिक जो चीज़ें थी मैं आपको वो बता रहा था, जिससे आपको सीखें और अपने घर में बैठ के आप अपने सिस्टम को मतलब यूज़ करें, जो उसमें प्रॉब्लम आए जैसे विंडोज़ वगैरह में करने में या कोई और इस तरह की चीज़ें, वो आप घर बैठे ही उसको ठीक कर सकें। अच्छा, साथ ही साथ मैं आपको अब कुछ ऐसी मतलब जो चीज़ें हैं वो भी साथ सिखाऊंगा, जैसे प्रोग्रामिंग हो जाती है या वेबसाइट बनाने के लिए आपको किसी चीज़ की ज़रूरत होती है कि वेबसाइट कैसे बनती है, सॉफ्टवेयर कैसे बनते हैं, तो इस हवाले से भी मैं आपको साथ साथ गाइड करता जाऊंगा और चीज़ें बताऊंगा भी, दिखाऊंगा भी कि किस तरह से चीज़ें बनती हैं। तो मैं अभी जो बेसिक, जो सबसे बेसिक चीज़ HTML और CSS जो होती है हमारी, मैं उसके मुताबिक मुतल्लिक आपको बताऊंगा। मतलब वो किस तरह से हम एक वेबसाइट को बना सकते हैं, मतलब सिंपल वेबसाइट को कैसे बना सकते हैं कोडिंग करने के लिए, और किस तरीके से हम आ, अपना कोई प्रोग्राम छोटा मोटा करना हो या कोई फंक्शन बनाना हो या अपना आप कह लें कि सीवी बनाना हो, तो सीवी भी आप अपना HTML और CSS के थ्रू बना सकते हैं। तो अभी क्योंकि बिगनर के लिए होगा, कोई बिल्कुल स्टार्ट बेसिक से लेके चलूँगा कि एक तो आपको बताऊंगा कि HTML है क्या चीज़। ये बेसिकली एक लैंग्वेज होती है जिसके थ्रू हम मुख्तलिफ़ किस्म की वेबसाइट बना सकते हैं। HTML मतलब, तो इसको हम लेके चलेंगे मतलब बिल्कुल स्टार्ट से, ताकि आप लोगों को समझ भी आए। किसी को भी नहीं पता, किसी को बिल्कुल भी इस आ, मतलब HTML के या मतलब कोडिंग का लिखने का या पता नहीं होता, बिल्कुल आइडिया भी नहीं होता कि मतलब ये है क्या चीज़ है। तो मैं आपको एक बिल्कुल स्टार्ट से लेके चलूँगा जिससे आपको ये आइडिया भी हो जाएगा कि मतलब कोडिंग कैसे करते हैं, या आप खुद भी उसको देखेंगे तो आपको मतलब पता चलता जाएगा। मैं आपको बड़े अच्छे तरीके से बताऊंगा। जो पिक्चर आपके सामने आ रही है वो एक स्टॉप वॉच टाइमर की पिक्चर है। तो ये देखें, ये बेसिकली ये भी HTML का ही एक हिस्सा है, उसी के अंदर बनी हुई है। तो चलें मैं आपको ऐसे करता हूँ कि नेक्स्ट वीडियो होगी मेरी, उसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह किस तरह से हम इसको बना सकते हैं। तो मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। स्टॉप वॉच HTML और CSS के थ्रू हम बनाएंगे और मैं आपको इसमें सारा तरीका भी बताऊंगा, उसमें कोड कैसे करते हैं। छोटा सा कोड होगा, इतना बड़ा कोड नहीं है। तो उम्मीद है कि आपको आने वाली वीडियो पसंद आएगी। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।